साइबर सिटी गुरुग्राम में रिसाला इलेक्ट्रिक कांपनी ने गुरुग्राम पुलिस को पाँच मोटर बाइक दिये बढ़ते प्रदूशन को देखते हुए इस निजी कांपनी ने इलेक्ट्रिक बाइक बनाई है जो की एक बार चार्ज करने पर सत्तर किलोमीटर तक चलेगी इस मौके पर पंजाबी सिंगर दिलेर मेहंदी ने इस इलेक्ट्रिक बाइक की मोहीम को प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के पॉल्यूशन फ्री वा प्लास्टिक फ्री जैसी मोहीम बताई और लोगों से अपील की कि वो पी एम मोदी की इस मोहीम में उनका साथ दे जूज रहे हैं अस्तमा से बजर्ग जूज रहे हैं तो ये दिनी नात इस से आज से ही फर्क बढ़ना शुरू होगा और खास करके बहुत जरूरत है इंडिया के अंदर इसकी बहुत ज्यादा और जैसे अधर ने पीम साह भी चाह रहे हैं और किस तरह प्रूशन फ्री इं अलगलग स्टेट्स के अंदर इन दौर में कावने जार कांगडा में 27,000 इस तरह करकर के एक मेहने के अंदर सवाला पेड़ लेकिन उससे भी ज्यादा काम ये है जो इन्होंने किया है ये पूलुशन के लिए बहुत बहुत फाइदा मंद है और सेफटी बहुत कमाल है उस से तो मैं बहुत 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 बड़ा योगदान है मोटर बाइक का कनून अब ऐसे हमारे पास सक्षम पीम आये हैं जो हर चीज को बिलकुल सीना ठोक के एक्दम कहते हैं कि चले एक करना है तो ये बहुत खुशी की बात है बड़ा बड़ा चेंज आएगा गुरुग्राम में बड़ते प्रदूशन को देखते हुए इलेक्ट्रोनिक बाइक का कंसिप्ट पुलिस के लिए बहतर साबित होगा इस मौके पर हर्याना के पूर्व डीजीपी रंजीव दलाल भी मौजूद थे पूर्व डीजीपी रंजीव दलाल का कहना है कि सरकार का न्यू मोटर वीकल एक्ट अच्छा है लेकिन सरकार को ड्रंक एंड्राइफ का चालान महेंगा करना चाहिए बाकी चालानों को सस्ता करना चाहिए अ कि अधिकल आख ग्रीजा खेंड्ड, एग दोनों तर्फ के अरुजान है रुजान के तना, लोड़ पीपल आर वीकल्ए पीपलाल विकल्र एप्राइफ को हाई, एक दम एंफोर्समेंट तो अच्छा हुआ है, पर तो पर दूरा रीजनेबल हो जाना हो जाए मेंगा ची गुरूग्राम में एक निजी कमपनी ने इलेक्ट्रिक बाइक लॉंच किया है शुरूवाती दौर में कमपनी ने पाच बाइक गुरूग्राम पुलिस को दिये हैं ऐसे में देखना होगा कि ये बाइक की सड़कों पर कितनी सफल होती है